hello friends, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट रॉबिन सिंह। दोस्तों आज की video में मैं आपको बताऊंगा gents shirt की stitching कैसे की जाती है। दोस्तों जो आज की video में आपको gents shirt की stitching देखने को मिलेगी, इस शर्ट की जो कटिंग की video ऑलरेडी हमने अपलोड कर रखी है। दोस्तों उस video का जो लिंक है, जो gents shirt की कटिंग का video का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की video में आपको बताऊँगा gents shirt की जो stitching है कैसे की जाती है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ डेमो, जो आज की video में हमने जो शर्ट जो बनाई है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो ये मेरे कलीग हैं, मेरे साथ ही काम करते हैं और इनका नाप लेकर ही इस शर्ट की मैंने कटिंग की थी। और आज की video में दोस्तों आपको मैं बताऊंगा इस शर्ट की जो इन्होंने पहनी हुई है इसकी जो stitching कैसे होती है। आप दोस्तों देख सकते हो बहुत ही आसान तरीके से, ये देखिए इसमें जो ज़बरदस्त फिनिशिंग है, ना तो ज़्यादा टाइट है और ना ज़्यादा ये लूजिंग है, बिल्कुल कंफर्टेबल हमने शर्ट बनाई है। तो दोस्तों कैसे होगी इस शर्ट की stitching आज की video में आपको देखने को मिलेगा। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देता हूँ, अगर आपने हमारे नए चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे नए चैनल का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की video और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो ये मेरे पास शर्ट है, शर्ट की कटिंग ऑलरेडी हमने कर ही ली थी। तो दोस्तों जब भी आपने शर्ट बनानी है तो शर्ट बनाने के लिए दोस्तों के अंदर जो पार्ट्स होते हैं वो एक्चुअली चार पार्ट्स होते हैं। ये देखिए इसके बाजू है, ये इसका तीरा है, ये इसके फ्रंट पार्ट है दोनों, और ये इसका बैक वाला पार्ट है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो हम तैयार करेंगे शर्ट, सबसे पहले दोस्तों जब हम शर्ट की कटिंग करते हैं तो ये देखिए इस तरह से ये जो आपको मार्क दिख रहा होगा, ये मार्क का मतलब ये होता है इतना कपड़ा हमने एक्स्ट्रा लिया होता है, ये काज काज और बटन के लिए एक्स्ट्रा जो पट्टी इसको ली जाती है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले इस पट्टी को हम फोल्ड करेंगे। किस तरह से फोल्ड करना बिल्कुल आसान है, ये देखिए आपको इस तरह नाखून से प्रेस कर लेना है। ये देखिए ये इसका फ्रंट पार्ट है दोनों, ये जो एक्स्ट्रा जो पट्टी है इसको आप इस तरह से फोल्ड कर लें और इस पट्टी को फ्रेंड्स यहाँ से आपको हल्की सी एक सिलाई लगानी है, या फिर आप चाहो तो उसकी प्रेस भी कर सकते हो। प्रेस करने के बाद बिल्कुल अपनी जगह सेट हो जाएगी। उसके बाद फ्रेंड्स सबसे पहले हम इसकी लगाएंगे यहाँ पर सामने पॉकेट। पॉकेट लगाने के लिए क्या करना है, ये जो इसका आर्म होल होता है ये आपको दिख रहा होगा, आर्म होल के बिल्कुल सामने निशान लगाना है आपको इस तरीके से। ये देखें दोस्तों, यानी कि जहाँ पर ये हमारा आर्म होल आता है, आर्म होल से ही हमें पॉकेट लगानी है। पॉकेट लगाने के लिए फ्रेंड्स ये जो पट्टी को फोल्ड करने के बाद आपको यहाँ से निशान लेना है ढाई इंच, यानी कि ढाई इंच की दूरी रखनी है। और इसकी जो पॉकेट का साइज़ है फ्रेंड्स वो रख रहा हूँ मैं, इसकी जो चौड़ाई साढ़े चार इंच और इसकी जो लंबाई तैयार करनी है वो करनी है मैंने पाँच इंच। ये एक बिल्कुल मीडियम साइज़ की जो है ये पॉकेट बनेगी इस तरीके से। अब फ्रेंड्स पॉकेट जो रखनी है आप अपनी शेप अकॉर्डिंग रख सकते हो, चाहे उसको चौकोर कर सकते हो या फिर उसको इस तरह से ट्रायंगल वाली शेप भी दे सकते हो। तो फ्रेंड्स इस तरह से पहले आप निशान लगा लें। और पॉकेट कटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको रफली एक पॉकेट काटनी पड़ेगी इस तरह से कागज़ पे। देखिए दोस्तों एक मैंने पॉकेट काट ली कागज़ पे, इसकी जो टोटल चौड़ाई रखी है मैंने साढ़े चार इंच और लंबाई रखी है ये देखिए साढ़े पाँच इंच, साढ़े पाँच इंच की मैंने टोटल लंबाई रखी है और चौड़ाई रखी है मैंने साढ़े चार इंच। अब इस तरह से पॉकेट जो है हमें किस तरह से लगानी है, पॉकेट लगाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले जो भी आपको पॉकेट लगानी है उसके लिए आपको इस तरह से कपड़ा काटना होगा और ये आपको धारी से धारी मिला के इसको इस हिसाब से सेट करना है ताकि आपकी धारी बिल्कुल मिल जाए। जैसे कि जब मैं पॉकेट लगाऊंगा, ये देखिए, ये धार से धार इसकी मिलनी चाहिए बिल्कुल, और इसे मैं इस तरीके से फोल्ड करूंगा कि बिल्कुल ये एकदम बराबर आ जाए। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको पॉकेट फोल्ड करके बताता हूँ कैसे पॉकेट को फोल्ड करना है प्रेस से। तो फ्रेंड्स ये देखिए, प्रेस करने के बाद इसको इस तरह से पट्टियाँ हैं जो दोनों की दोनों, इनको मैंने जमा लिया है। ये देखें, इधर से इसको मैंने जमा लिया, इसको इधर से जमा लिया है। अब फ्रेंड्स हम इसमें जो है पॉकेट के लिए क्या आपको क्या करना है, ये देखिए पॉकेट के लिए दोस्तों, ये देखें इस तरह से ये जो पॉकेट के लिए आपको पहले इसको एक बार प्रेस करना होगा। जैसे कि इसको मैंने इस तरह से प्रेस कर लिया था। अब प्रेस करने के बाद अब आपको इसको इस इसके ऊपर रखना है। आपको धारी से धारी मिलाते हुए, ये जैसे कि आप इसको यूँ रख सकते हो, ये जो धारी इसके साथ बिल्कुल फिक्स आ रही है, ये देखें इस तरह इसको फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के लिए आपको जो आपने पैटर्न काटा था, ये देखिए इस पैटर्न के हिसाब से आपको इसकी पॉकेट को सेट करना है। ये देखिए इसको आप इस तरह से रख लें और बिल्कुल आसान तरीका दोस्तों, ये देखें इसी तरीके से इसको नीचे से फोल्ड करना है। आप नीचे वाली जो शर्ट है इसको पहले हटा लें साइड में, बिल्कुल आसान से आपकी ये जो है पॉकेट प्रेस के साथ बैठ जाएगी। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप देख सकते हो ये जो है पॉकेट तैयार हो चुकी है। इसके बाद इसको पैटर्न को आप हटा दें। अब जो आपने प्रेस करा था इसके बाद एक बार दोबारा अच्छी तरह से प्रेस जमा लें और जितना भी एक्स्ट्रा मार्जिन है सारे मार्जिन की आप कर लें कटिंग। हमें मार्जिन रखना है सिर्फ इसके अंदर आधा इंच के करीब। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमारी जो पॉकेट है ये हमने प्रेस से इसको रेडी कर लिया है। अब सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताऊंगा इसकी पॉकेट लगाना कैसे, इसको पॉकेट को हमने इसके ऊपर जमाना है। ये मार्किंग ऑलरेडी हमने कर ही रखी थी। अब आपको धारी से धारी मिलाते हुए ये देखिए ये सारी धारी इसके आपस में मिल रही हैं। धारी से धार मिलाते हुए आप इसको आपको आप चाहो तो ये पॉकेट अपनी जगह से ना हिले, उसके लिए आप फ्रेंड्स यहाँ पर इसको सुई से भी अटैच कर सकते हो या फिर आपके पास कोई सेफ्टी पिन हो आप उससे भी इसको अटैच कर सकते हो ताकि अपनी जगह से हिले नहीं। इस तरह से इसको मैंने फिक्स कर लिया है। ये देखें दोस्तों, अब सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको धार से धार मिलाते हुए यहाँ से सिलाई शुरू करनी है और ये सिलाई है जो आपकी धार से धार मिलाते हुए इधर से लाते हुए आपको इसमें मिला के इसकी पॉकेट को अटैच कर लेना है।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो पॉकेट मैंने बहुत आसान तरीके से इसकी लगा ली है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, ये देखिए ये जो पट्टी थी फ्रेंड्स, इसकी पट्टी पे यहाँ पे मैंने कच्ची सिलाई लगाई है। एक इसी तरह से कच्ची सिलाई इधर लगाई है, एक कच्ची सिलाई हम बाद में उधेड़ देंगे। ये कच्ची सिलाई क्यों लगाई जाती है ये मैं आपको बताऊंगा जब पूरी शर्ट बन जाएगी, क्योंकि दोस्तों जब कॉलर लगाया जाता है तो यहाँ पे ये कपड़ा इसके साथ अटैच होना चाहिए, हिले नहीं अपनी जगह, इसलिए मैंने कच्ची सिलाई लगाई है। और इसी तरीके से थोड़ी सी कच्ची सिलाई मैंने इधर भी लगा दी है। देखिए जब हम इसका नीचे से घेर फोल्ड करेंगे तो हमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। तो सबसे पहले दोस्तों इस तरह से आपने पॉकेट लगा लेनी है। अब पॉकेट लगाने के बाद फ्रेंड्स अब मैं आपको बताऊंगा इसका तीरा कैसे जोड़ा जाता है। ये शर्ट का पीछे वाला पार्ट है, तीरा जोड़ना बिल्कुल आसान है। शर्ट को इस तरह से आपको सीधा रखना है, ये देखिए, और ये जो तीरा है इसका इस तरह से, ये देखिए फ्रेंड्स, ये कट से कट मिलाते हैं आपको एक बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगाते ही आपका ये तीरा जुड़ जाएगा। तीरा जोड़ने के बाद इसका अगला प्रोसीजर क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं सीधी सिलाई आपको लगा के दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स तीरे की सिलाई लगा ली, बिल्कुल आसान है। तीरे की सिलाई लगाने के बाद दोस्तों आप चाहो तो इसके ऊपर एक सिलाई लगा सकते हो किनारे पर ही, जैसे मैंने इस पर लगाई है। ये देखिए इस तरह सिलाई लगाने से इसका जो मार्जिन है एक तरफ दब जाता है। और रही बात इंटरलॉक की, वो तो पूरी शर्ट बनाने के बाद हम इसकी इंटरलॉक कर लेंगे। तो तीरा जोड़ने के बाद फ्रेंड्स अब हम जोड़ेंगे इसके सामने वाले पार्ट्स। ये देखिए बिल्कुल आसान है इसको जोड़ना। ये देखिए आपको इस तरह से सिलाई लगानी है। ये इसका जो पॉकेट है आपको पता हमेशा लेफ्ट हैंड की तरफ लगती है। तो ये देखिए तीरे से तीरे को जोड़ना, इस तरह से इसको रखना है बिल्कुल आसान तरीके से। यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगानी है आपको और इसी तरीके से ये तीरा है जो आपका जुड़ जाएगा। एक सिलाई इधर लगानी है, एक इधर लगानी है। ये सिलाई लगाने के बाद दोस्तों इसका जो मार्जिन है ये बैक, बैक साइड में आपको करके ऊपर किनारे की सिलाई लगा लेनी है। तो दोस्तों ये सिलाई लगाने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ उसका लुक। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो तीरे की सिलाई मैंने लगा ली है और उसके बाद मैंने इसके ऊपर एक किनारे की सिलाई भी लगा ली है। और ये जो मार्जिन है ये मैंने बैक साइड, ये देखिए इस तरह से पीछे की तरफ इसका मार्जिन करा है मैंने। इसका थोड़ा सा आपको इस तरह से लुक दिखाता हूँ। ये देखें ये हमारा शर्ट का फ्रंट पार्ट है किस तरीके से दोस्तों ये मार्जिन है जो मैंने पीछे की तरफ करके इस पर किनारे की सिलाई लगा ली है। अब फ्रेंड्स तीरा जोड़ने के बाद हम जोड़ेंगे इसकी साइड वाली सिलाई। ये देखिए साइड की सिलाई बिल्कुल आसान है, इसको आपने इस तरह से रखना है और आधा इंच का मार्जिन देते हुए बिल्कुल सिंपल तरीके से यहाँ पर आपको सिलाई लगा लेनी है दोनों तरफ से। तो फ्रेंड्स साइड की सिलाई हमने लगा ली है। साइड की सिलाई लगाने के बाद आप देख सकते हो थोड़ा सा इसका लुक, ये हमारी जो शर्ट की हाफ बॉडी तैयार हो चुकी है इस तरह से। ये फ्रेंड्स आप देख सकते हो साइड की साइड लगा ली, तीरा जोड़ लिया। अब दोस्तों आपको करना क्या है, ये देखिए इस तरह से ये सामने के दोनों इसकी जो पट्टी है आप इस तरह से इसको पकड़ें और इसको इस तरह से रखें। ये देखें आपको उसका नीचे का जो घेर दिख रहा होगा। अब फ्रेंड्स ये जो घेर है किस तरह से फोल्ड करना बहुत ही आसान तरीका आपको बताऊंगा। ये देखिए अगर आप इस घेर को इस तरीके से एक साथ डबल करना चाहो तो वो जल्दी से आपकी फोल्ड नहीं हो पाएगा, ना ही फिनिशिंग आ पाएगी। इसके लिए फ्रेंड्स आपको इसको सिंगल फोल्ड करना है इस तरह से, ये देखिए। और सिंगल फोल्ड करते समय आपको सिलाई लगानी है बिल्कुल ही किनारे पर। यहाँ पर ये जो है सिलाई मैं आपको मशीन पे दिखाता हूँ कैसे लगाई जाएगी।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसको मैंने इतना सा फोल्ड करा है और ये सिलाई लगाऊंगा मैं बिल्कुल यहाँ पर किनारे पर। तो फ्रेंड्स एक बार फोल्ड करने के बाद अब आपको दूसरी सिलाई जो लगानी है वो सिलाई आपको यहीं से स्टार्ट करना है इसको, ये देखिए, और जितना हो सके कम से कम इसको फोल्ड करें तभी इसमें फिनिशिंग आ पाएगी, ये देखिए। अब फ्रेंड्स इस सिलाई को आपको धीरे धीरे करते हुए कंटिन्यूसली लगाते रहना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसका नीचे से जो घेरा है मैंने फोल्ड कर लिया है। हालांकि अभी इसमें जो थोड़ी बहुत सलवटें आपको दिख रही होंगी, लेकिन फ्रेंड्स जब इसकी मैं प्रेस करूंगा, प्रेस करने के बाद बिल्कुल एकदम ये फिट बैठ जाएगा, क्योंकि यहाँ से उरेबी कपड़ा होता है, ये प्रेस करने के बाद बिल्कुल इक्वल बैठ जाता है। इस कट को दोस्तों चाइनी, चाइना कट बोला जाता है। आप चाहो तो शर्ट अगर आप इसमें सीधा कट भी रख सकते हो। तो फ्रेंड्स इतना काम करने के बाद अब मैं आपको बताता हूँ इसकी बाजू में जो है कैसे इसकी पट्टी आगे से हमने बनानी है और कैसे बाजू को लगाना है। फ्रेंड्स ये देखिए पीछे की तरफ इसमें हम कट लगाते हैं बाजू में, और हर बाजू में कट होता है। ये जो कट को किस तरह से कवर करना है, इस कवर को कवर करने पट्टी को बनाने के लिए दोस्तों तीन फार्मूले हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग में फार्मूला रहता है मैं वही आपको बताऊंगा। जब भी आपने पट्टी लगानी सबसे पहले बाजू पे इस तरह से निशान लगा ले क्रॉस में, ताकि आपको अंदाज़ा रहे कि ये वाला जो पार्ट है ये हमारा उल्टा है, यानी कि अंदर की तरफ आएगा, और ये हमारा सीधा हिस्सा है। आप एक बाजू को उठाएं, जैसे मैंने बाजू उठाया, आपको करना क्या है ये देखिए, आपको इस तरफ से जिस तरफ इसका कम हिस्सा है, कम वाला भाग है, एक तरफ तो चौड़ा है एक तरफ कम है, कम वाले हिस्से से आपको इस तरह से सिलाई लगानी है, बिल्कुल कम मार्जिन देते हुए आधा इंच के करीब। और इस पट्टी को आपने इस तरह से यहाँ पर लाकर बस यहाँ पर आपको फोल्ड कर देना है। ये सिलाई कैसे लगेगी यह मैं आपको मशीन पर बताता हूँ, उसके बाद जो दूसरी पट्टी लगानी वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ से सिलाई को शुरुआत करनी है हमने, यहाँ से मार्जिन को ज़्यादा लेते हुए इस मार्जिन को यहीं के यहीं ख़त्म कर देना, यानी कि जो पट्टी बनेगी, जो शर्ट वाली पट्टी होती है, ये यहीं की यहीं आपको ख़त्म करनी है। देखें, और ये सिलाई आपकी यहीं ख़त्म आपने कर देनी है, इस तरह से निकालना है बाहर। दोनों ही बाजू में आपको ऐसे ही करना है। अब फ्रेंड्स आपको मैं बताता हूँ वो जो दूसरी पट्टी लगेगी वो कैसे लगेगी। बाजू को करना है आपको सीधा, सीधा करने के बाद आपको एक पट्टी लेनी है, ये देखिए इस तरह से। इस पट्टी को रखना है आपको सीधा, बाजू सीधी रखनी है, इसको भी सीधा रखना है और इसको इस तरह नीचे रखना है। ये जो पट्टी की चौड़ाई आपको लगभग लेनी है ढाई इंच के करीब, और इसकी जो लंबाई है जहाँ तक आप इसका जो कट होता है, कट से आपको डेढ़ इंच फालतू ये पट्टी लेनी होगी। ये देखिए, कहने का मतलब जिस तरह से नेहरू कॉलर में पट्टी लगती है जिसे हम ताबीज़ पट्टी बोलते हैं, वो इस पट्टी को ताबीज़ पट्टी बोला जाता है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह सिलाई लगानी है आपको, और जहाँ तक कट है उस कट तक आपको सिलाई लगानी है।
सिलाई को पक्का कर लेना है। उसके बाद आपको इस तरह से यहाँ पर कट लगाने हैं, धागा काट लेना है और पट्टी जो है आपके नीचे की तरफ है, ये देखें। अब आपको कट लगाना है यहाँ पर एक इस तरीके से। ये कट लगाने के बाद अब आपको नाखून से यहाँ पर करना है थोड़ा सा प्रेस। प्रेस करने के बाद ये देखें दोस्तों, ये जो नीचे वाला जो कपड़ा है हमारा पट्टी वाला, ये हमारा ऊपर आ जाएगा। और इस मार्जिन को अंदर करते हुए आपको जितनी भी चौड़ी पट्टी रखनी हो उतना चौड़ा यहाँ पर आप इसको इस तरह से करें, ये देखें। और अब आपको इस मार्जिन को अंदर करते हुए यहाँ से सिलाई की शुरुआत करनी है किनारे से, और जहाँ तक आपका ये कट है, ये देखिए इस कट तक आपको सिलाई लगानी है। और ये सिलाई कैसे लगेगी आइए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जहाँ तक आपका कट था वहीं तक सिलाई लगानी है। उसके बाद इस सिलाई को फ्रेंड्स आपने इस तरह से घुमा लेना है, ये देखिए अब वो सारा कपड़ा कवर हो चुका है। अब ये जो जितना भी आपका कपड़ा है ये नीचे वाला, आप चाहो अगर नीचे आपको कपड़ा थोड़ा डिस्टर्ब कर रहा हो तो उसके आप नीचे से कटिंग कर लें, जैसे कि ये देखिए मैंने कर दी है। और अब फ्रेंड्स इस जगह हमने बनानी है ताबीज़ पट्टी। इस पट्टी को बोला जाता है ताबीज़ पट्टी। ये देखिए इस कपड़े को सारे के सारे को आप अंदर फोल्ड करते हुए आप चाहो तो यहाँ पे ट्रायंगल वाली पट्टी भी बना सकते हो या फिर चाहो तो चौकोर पट्टी भी बना सकते हो। ये देखिए तो फ्रेंड्स ये जो है हमारी शर्ट की जो पट्टी है जिसे हम ताबीज़ पट्टी बोलते हैं, वो हमारी बन के रेडी हो चुकी है। आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, बहुत आसान है, ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। जिस तरीके से मैंने इसमें पट्टी बनाई है सेम इसी तरीके से आपको दूसरी बाजू में भी बना लेनी है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो दोनों ही जो बाजू ही इसकी दोनों बाजू में मैंने बैक साइड में जो होती है हमारे ये इसको बोलते हैं ताबीज़ पट्टी मैंने बना ली है। अब दोस्तों इसकी जो बाजू है बिल्कुल आसान लगाना है, जिस तरह से हम सूट में बाजू लगाते हैं सेम उसी तरीके से इसकी बाजू हमने लगानी है। ये देखिए आपको दिखा देता हूँ मैं, ये बाजू है और बाजू में जो फ्रंट वाला पार्ट है उसमें आर्म होल में इसमें कटिंग होती है। इसी तरीके से ये दूसरी बाजू है, दोनों ही आर्म होल में मैंने आगे की तरफ कटिंग कर रखी है। अब आपको बिल्कुल आसान तरीका है, जिस तरह से जिस हम लेडीज़ सूट में या फिर ब्लाउज़ में एक्स्ट्रा मार्जिन रखते हैं, लेकिन शर्ट में कभी एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं रखा जाता। बिल्कुल आपको आधा इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगानी है। बिल्कुल आसान तरीके यहाँ पर आप एक सिलाई लगा लें सीधी, उसके बाद बाजू कैसे लगानी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ।
तो फ्रेंड्स, साइड की जो सिलाई है लगा दी है बाजू में मैंने, बिल्कुल आसान है। ये देखिए आपको इस तरह से इसको पकड़ना है, बिल्कुल इसका जो आर्म होल बिल्कुल ही बराबर आ रहा है। जिस तरह से हम लेडीज सूट में बाजू लगाते हैं सेम उसी तरीके से इसमें बाजू लगानी है। ये देखिए आपने इसका फ्रंट उठा लिया आगे से, इसका फ्रंट उठा लिया, ये देखिए इसका जो जॉइंट से जॉइंट आपको मिलाना है, ये देखिए, और बिल्कुल आसान तरीके से ये जॉइंट से जॉइंट मिलाते हुए आपको यहाँ से सिलाई शुरुआत करनी है और ये सिलाई आपको लगा के दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बिल्कुल आसान तरीके से बाजू मैंने लगा ली है, इसमें बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आती, इसका आर्म होल बिल्कुल फिक्स आएगा। जिस तरीके से मैंने ये बाजू लगाई है सेम इसी तरीके से आपको दूसरी बाजू भी लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो बाजू दोनों मैंने लगा ली है, आपको दिखाता हूँ बाजू इस तरह से लग गई है। ये जो पट्टी हमारी हमेशा पीछे की तरफ आएगी, इसको गलत बाजू आप कभी मत लगा लेना, बहुत ध्यानपूर्वक आपको इसकी कटिंग और stitching करनी होती है। ये देखिए ये बाजू का राइट हैंड है, ये इसमें जो है पीछे की तरफ इसमें पट्टी आएगी। इसी तरीके से ये बाजू का फ्रंट वाला पार्ट है, ये पीछे तरफ पट्टी है। दोस्तों शर्ट की बॉडी हमने बना ली है, अब हम आपको बताएंगे कि कफ कॉलर कैसे लगाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये है कॉलर। कॉलर में एक जिस तरह की लगी होती है गोंद, गोंद वाले हिस्से को आपको इस तरह रखना है और इसे इस तरह से रखते हुए ये देखिए आपको इसके ऊपर प्रेस कर देनी है। ये इसकी जो है वो बैन है, बैन में भी इस तरह से आपको रखना है। और ये इसके कफ हैं। कफ लगाते समय एक चीज़ का ध्यान रखें, ये दोनों कफ बराबर आए। ये देखिए धारी धारी मिलाकर इस तरह से। बस आपको करना कुछ नहीं है, इसके ऊपर करनी है प्रेस। और प्रेस करने से फ्रेंड्स ये जो है आपके कफ और कॉलर आसानी से चिपक जाएंगे। तो फ्रेंड्स कॉलर कफ को मैंने अच्छी तरह से ये देखिए प्रेस से चिपका लिया, बिल्कुल अच्छी तरह से चिपक गए। अब आपको इस तरह से इनको अलग अलग कर लेना है। ये जो कॉलर का ऊपर का हिस्सा है इसकी जो है कटिंग बिल्कुल आपको किनारे से करनी है, बाकी तीनों तरफ आपको इसमें मार्जिन छोड़ना है। ये देखिए अब फ्रेंड्स सबसे पहले क्या करना है आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले हम इसके बनाते हैं कफ। कफ बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, ये जो ऊपर का जो मार्जिन है इसको आप इस तरह फोल्ड करें और यहाँ पर आप सीधी सिलाई लगा लें, एक पैर की या फिर आधा इंच की जो है आपको सिलाई लगानी होगी यहाँ पर सीधी। पहले आपको कफ लगाना मैं बताता हूँ कैसे इसके कफ बनेंगे। फ्रेंड्स ये सिलाई मैंने लगा ली है, आप देख सकते हो दोनों ही कफ पे मैंने इस तरह से ऊपर सिलाई लगा ली है। अब इस कफ को बनाना बिल्कुल आसान है, आपको इसको रखना है। ये देखिए ये कपड़ा सीधा है, इसके ऊपर आप इसको रखें। अब आपको सिलाई लगानी है इस जगह से। सिलाई आपको पेस्टिंग के ऊपर नहीं लगानी, सिलाई जो आपको लगानी है बिल्कुल जड़ में सिलाई लगानी है इस तरह से।
ये सिलाई यहाँ लाते हुए आपको इस जगह सिलाई को ख़त्म कर देना है। दोनों ही कफ में आपको इसी तरह से सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये मैंने जो है सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाते समय एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये जो सिलाई आपने जो लगाई है बिल्कुल इसको बाहर नहीं निकालना, थोड़ा सा इसको इतना सा यहाँ से छोड़ देना है। ये देखिए जैसे दोनों तरफ से मैंने छोड़ रखा है, आपको दिख रहा होगा। अब इस तरह सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड्स अब आपको करनी है कटिंग। ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा इसके अंदर मार्जिन रखना है, बस धागे वागे बिल्कुल इस जड़ से काटते हैं आप। और इस तरफ से भी आपको इतना मार्जिन रखना है जितना कि हम नॉर्मल रखते हैं। ये देखिए सिर्फ आधा इंच मार्जिन रखना है। और इसके बाद आपको इस तरह से इसको फोल्ड करके यहाँ पर लगाना है सेंटर में एक कट। कट लगाने के बाद इसे आप इस तरह से करें सीधा, और सीधा करने के बाद इसको थोड़ा सा नाखून से प्रेस कर दें ताकि जिसका जो मार्जिन है इस तरह से आसा, आसानी से ये फिट हो जाए। ये देखिए तो दोस्तों बिल्कुल आसान तरीके से इस तरह से आपका ये जो है कफ बन जाएगा। सेम इसी तरीके से आपको दूसरा कफ भी रेडी कर लेना है। तो फ्रेंड्स दोनों के दोनों कफ जो है मैंने तैयार कर लिए हैं। कफ बनाने के बाद अब मैं आपको बताऊंगा किस तरह से इसका जो है कॉलर बनना है। दोस्तों ये जो कॉलर आता है इस तरह से आता है। ये देखिए जब आप रेडीमेड लेते हो इस तरह से कॉलर आता है। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको जिसकी जो बैन है, बैन का जो ये वाला सिरा है जिधर ये नंबर लिखे हुए होते हैं, आपको इसको यहाँ से पकड़ना है और इस तरह से पकड़ते हुए यहाँ से आपको सिलाई लगानी है। जैसे आपने कफ में सिलाई लगाई थी, यहाँ पर आपको एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिर्फ एक तरफ सिलाई लगानी है। ये सिलाई लगाने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये जो सिलाई मैंने लगा ली है, सिलाई लगाने के बाद आप देख सकते हो ये इस तरह से कपड़ा इसका फोल्ड हो गया है। अब आपको बनाना है कॉलर। कॉलर बनाने के लिए क्या करना है, कपड़ा लेना है सीधा। अब ये जो कॉलर है फ्रेंड्स, इस कॉलर को आपको रखना है इस कपड़े के ऊपर। ये देखिए सिलाई लगानी है आपको बिल्कुल जड़ में, यहाँ से ये सिलाई को यहाँ पे यहाँ से शुरुआत करके पूरी सिलाई को बाहर निकाल लेना है। ये सिलाई लगाने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ। फ्रेंड्स सिलाई मैंने लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद अब जितना भी एक्स्ट्रा जो कपड़ा है इसकी कटिंग करें, यहाँ से बिल्कुल साथ में कटिंग कर लें। इस तरह कटिंग करने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए इसको आपको बिल्कुल आसान तरीके से इसको सीधा करना है। ये देखिए, और इसकी जो ये है, इसका जो एंगल है, ये ट्रायंगल, ये देखिए इसकी जो चोंच है, आपको इस कैंची की मदद से इस तरह से इसकी जो है ये नोक निकल जाएगी। देखिए बहुत आसानी से इसकी जो है नोक निकल जाती है। अब फ्रेंड्स ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ये वाला, इसको थोड़ा सा नाखून से प्रेस करें ताकि अपनी जगह ये बना ले। फ्रेंड्स ये देखिए आसानी से कॉलर बन चुका है। अब इसके ऊपर फ्रेंड्स हमें लगानी है सिलाई। सिलाई आप चाहो तो किनारे पे लगा सकते हो, या चाहो तो ये जो कपड़ा है इस, इस कपड़ा आपका पूरा सेट हो जाएगा, या फिर चाहो तो आधा इंच की सिलाई लगा सकते हो कॉलर पर। आपको मैं सिलाई लगा के दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कॉलर के ऊपर ये सिलाई जो थी ये मैंने लगा ली है, और एक सिलाई मैंने इधर भी लगाई है ताकि नीचे से कपड़ा इसका बिल्कुल कवर हो जाए। अब आपको इस तरह से कॉलर को फोल्ड करना है और बिल्कुल सेंटर में यहाँ पर आपको एक लगाना है हल्का सा कट। अब हमारी जो ये बैन है फ्रेंड्स, इस बैन पे आपको करनी है कटिंग। ये देखिए थोड़ा सा मार्जिन रखते हुए।
बैन को इस तरह से फोल्ड करें और यहाँ पर आप सेंटर में हल्का सा कट लगाएं। अब इस कट को और इस कट को आपस में मिलाते हुए आपको ये देखिए इस तरीके से ये कट से कट मिलना चाहिए आपका। अब आपको एक सिलाई लगानी है यहाँ से। ये जो सिलाई की स्टार्टिंग है फ्रेंड्स इस जगह से होगी और ये जो सिलाई आपको लगानी है बिल्कुल ही इसके जड़ में सिलाई लगानी है, पेस्टिंग के ऊपर सिलाई नहीं लगानी। फ्रेंड्स देख सकते हो इस तरह से ये जो है कॉलर हमारा रेडी है। अब इसमें थोड़ा सा काम बाकी है, ऊपर का जैसे ये कपड़ा कवर है, यहाँ पर कपड़ा कवर नहीं है, उसके लिए हमें इस तरह से एक कपड़ा लेना है। अब इसको इसका ऊपर रखना है इस तरीके से। अब जो सिलाई लगानी है आपको, इस सिलाई को थोड़ा सा आपको ध्यान से देखना होगा। ये सिलाई फ्रेंड्स हमें स्टार्ट करनी है इस जगह से। ये देखें, आपको इस जगह से सिलाई स्टार्ट करनी है और इसको इस साथ साथ लाते हुए यहाँ से इस तरह से लाते हुए आपको ये सिलाई यहाँ से लाते हुए यहाँ पे ख़त्म करनी है। ये सिलाई आपको कैसे लगानी है मैं आपको दिखाता हूँ मशीन पर। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये सिलाई की स्टार्टिंग मैंने इस जगह से करी है और यहाँ से सिलाई को घुमाते हुए आपको इस पेस्टिंग के साथ साथ सिलाई लगानी है। जिस तरह से कफ में हमने थोड़ा सी स्पेस छोड़ा था, इसी तरीके से इस जगह भी आपको थोड़ा स्पेस छोड़ना होगा। ये सिलाई लगाने के बाद अब आपको ये जो एक्स्ट्रा मार्जिन है इसकी कर रही है कटिंग। अब इसे आप आसानी से इस तरह से सीधा कर सकते हो। फ्रेंड्स ये देखिए इस तरह से हमारा जो नीचे की तरफ है जो ये कपड़ा भी यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर थोड़ा सा नाखून से प्रेस कर लें। अब फ्रेंड्स हमें यहाँ पर लेना है मार्जिन। ये देखिए कोरा लगाने के लिए सिर्फ आधा इंच का मार्जिन रखें यहाँ पर आप। ये आधा इंच का जो मार्जिन है ये हमारे जब शर्ट पे कॉलर लगाएंगे उसके अंदर ये आएगा। अब दोस्तों ये कॉलर रेडी है। बस अब आपको इस तरह फोल्ड करते हुए यहाँ पर एक कट लगाना है सेंटर में। तो दोस्तों हमारे कफ और कॉलर दोनों रेडी हो चुके हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कफ और कॉलर कैसे लगाए जाते हैं। फ्रेंड्स कॉलर लगाने के लिए सबसे पहले आपको ये जो शर्ट का जो यहाँ पर कॉलर लगेगा इसको आपको इस तरह से नापना है कॉलर के साथ। ये देखिए ये पूरा आ रहा है कि नहीं आ रहा, ये देखें। तो फ्रेंड्स ये देखिए थोड़ा सा छोटा पड़ रहा है, इसको थोड़ा सा बड़ा करने के लिए इसको डबल करना है इस तरीके से। ये देखें फ्रेंड्स इसको इस तरह डबल कर लिया मैंने। अब हल्की सी यहाँ से आपको कटिंग करनी होगी। और इसका जो सेंटर पॉइंट है यहाँ पर आपको लगाना होगा कट। अब इसे आप नाप कर देखें, ये देखिए पूरा का पूरा आसानी से आ जाएगा। कॉलर लगाना बिल्कुल आसान है। ये देखिए कॉलर को सीधा उठाया, इस जगह से आपको सिलाई स्टार्ट करनी है। अब मैं आपको बताता हूँ जो थोड़ी सी मैंने जगह छुड़वाई थी यहाँ पर, ये देखिए ये जगह इसलिए छुड़वाई जाती है फ्रेंड्स ताकि कॉलर लगाते समय बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं। इसको थोड़ा सा ऊपर सरकाएंगे और ये देखिए यहाँ से आपको सिलाई की शुरुआत करनी है और आसानी से आपका कॉलर ये लग जाएगा। ये कॉलर कैसे लगेगा आइए मशीन पर बताता हूँ।
तो फ्रेंड्स ये सिलाई लगा के आप देख सकते हो कॉलर लग चुका है। अब इसमें सिर्फ एक सिलाई बाकी है। ये सारा का सारा जो मार्जिन है, इस सारे मार्जिन को आपको इस तरह से अंदर करना है। ये देखिए, मार्जिन को अंदर करते हुए अब आपको सिलाई लगानी है बिल्कुल जड़ में यहाँ पर, और सिलाई लगेगी बिल्कुल किनारे पर। मार्जिन को सारे को अंदर करें, सारे मार्जिन को फ्रेंड्स इस तरह से अंदर कर लेना है। इस सिलाई को यहाँ से घुमाना है। फ्रेंड्स इस सिलाई को सीधी लेके आना है यहाँ तक, और ये जो आपको पॉइंट दिख रहा है इस पॉइंट से लाते हुए इस पॉइंट में लाते हुए यहाँ पर सिलाई को ख़त्म कर देना है। तो फ्रेंड्स आप देखते हो कॉलर है जो हमने बिल्कुल आसानी से लगा लिया है। अब इसके बाद ये जो मैंने कच्ची सिलाई लगाई थी इस पट्टी को जोड़ने के लिए कच्ची सिलाई को आप उधेड़ सकते हो। इस कच्ची सिलाई का जो काम था केवल यहीं तक था। ये देखिए, ये कच्ची सिलाई मैंने उधेड़ दी है। इसी तरीके से आपको इधर से भी कच्ची सिलाई उधेड़ लेनी है। तो फ्रेंड्स कॉलर लग चुका है। अब इसमें सिर्फ रह चुका रह गया है वो है कफ। कफ लगाना बिल्कुल आसान है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको इसको पकड़ना है और आपको इस तरह से सेंटर में लगाना है एक कट, और ये जो कॉलर है बहुत आसान तरीके से आपका लग जाएगा। ये देखिए। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये जो आपको जो कट लगाना है सेंटर में ऐसा लगाना है। ये देखिए, ये जो पट्टी हमने फोल्ड की थी इस पट्टी को एक बार और फोल्ड करना है आपको हल्का सा, और यहाँ से इसको पकड़ते हुए इसके सेंटर में आपको कट लगाना है। ये देखिए, अब एक और एक कफ लगाना बिल्कुल आसान है। ये देखिए, इसको रखना है इस तरह से, कफ को रखना है ऐसे, और ये सिलाई यहाँ से स्टार्ट करें, और ये जो आपका कट है इस कट के साथ मिलना चाहिए। ये देखिए, कट से कट आपका बिल्कुल मिल रहा है, और सीधी एक सिलाई लगानी है। और सिलाई लगाने के बाद ये जो कफ आपका आसानी से लग जाएगा। ये कैसे लगेगा ये मैं आपको मशीन पर बताता हूँ। फ्रेंड्स कफ की जो सिलाई है लगा ली, जिस तरह से कॉलर का मार्जिन सारा आपने अंदर किया था इसी तरीके से सारा मार्जिन आपको अंदर करना है। अब यहाँ पर आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है और सिलाई बिल्कुल आसानी से ये लग जाएगी। ये देखिए, इस सिलाई के बाद जिस तरह से कॉलर में आपने सिलाई लगाई थी, यहीं से सिलाई को घुमाते हुए इस पर एक पैर की सिलाई लगाएं। ये सिलाई लगाने के बाद इसके जितने भी धागे हैं एक्स्ट्रा जो भी, इनकी सब की आपको कटिंग करनी है बिल्कुल जड़ से, तो ही इसके अंदर फिनिशिंग आएगी। फ्रेंड्स ये देखिए, बहुत आसानी से ये जो है हमारा कफ लग चुका है। तो फ्रेंड्स जिस तरीके से ये मैंने कफ लगाया उसी तरीके से आपको दूसरा कफ भी लगा लेना है।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसके कफ भी मैंने लगा लिए हैं। ये देखिए ज़बरदस्त इसके अंदर फिनिशिंग है, पेस्टिंग लगाने से इसमें अलग ही फिनिशिंग आ जाती है। फ्रेंड्स इसके अंदर जो रह गए हैं काज, बटन, इंटरलॉक और प्रेस। काज कैसे किया जाता है दोस्तों, उस सब्जेक्ट पर ऑलरेडी मैंने एक video बना रखी है जिसमें मैंने आपको बता रखा है हाथ से काज कैसे किए जाते हैं। अगर आप हाथ से काज करना चाहते हो तो उस video का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वैसे तो जनरली दोस्तों आजकल मशीनों से ही काज होते हैं। काज करने के लिए फ्रेंड्स आपको ये देखिए मैंने इसमें निशान लगा के दिखा दिए हैं। आपको ये जो निशान लगाने हैं साढ़े तीन या चार इंच की दूरी पर आप बराबर बराबर निशान रखकर ये देखिए चौक से निशान लगा लें और जो काज होंगे इस तरह से दोस्तों ये जो मैंने निशान लगाए इन निशानों के ऊपर अगर आप हाथ से काज करना चाहते हो तो इस तरह से सीधा आप कटिंग कर लें। मशीन से करवाना चाहते हो तो मशीन से आप काज करवा सकते हो। काज बटन इंटरलॉक प्रेस करने के बाद इसका जो फाइनल लुक आ जाएगा दोस्तों, उस तरह से हमारी पूरी शर्ट तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी आज की video जिसमें मैंने आपको बताया कि gents shirt की stitching कैसे की जाती है। दोस्तों अगर आपको video अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारी video को लाइक करें। अगर चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.